सब्सक्राइब कीजिए टेक्नार व्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेक्निकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो realme X2 launch होने के बाद काफी सारे लोग जो note 8 pro खरीने का प्लान कर देते अभी confusion में है कि कौन सा फोन लेना चाहिए note 8 pro या फिर realme X2 क्योंके on paper realme X2 में वो सब कुछ आपको मिलता है जो आप expect कर सकते किसे भी 2019 की mid-range smartphone में पर दूस्तों यहाँ पर note 8 pro में भी आपको बड़िया specification मिलता है Mediatek Helio G90T 64 Megapixel की quad camera setup के साथ इसमें आपको 2GB RAM extra मिलता है base variant में अगर हम compare करें realme X2 के साथ तो चलिए आज इस वीडियो में हम इन डीटेल में minor to minor details को चेक करके इन दोनों phones के बीच full comparison करते और देखते है के कौन सा है better value for money realme X2 या फिर Redmi Note 8 Pro तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लिजे और bell icon को भी क्लिक कर लिजे ताके हमारे आने वाले वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल जाए तो चलिए देखे लेते हैं फुल कंपरेजेंट रियल्म X2 और Redmi Note 8 Pro के बीच और MICHAEL चैनल करेंट देखे लेते हैं इन दोनों फोन्स का प्राइस का गरुर्पार्श सबसे पहले देख लेते हैं इन दोनों फोन-फोन का प्राइस तो बीक्ष्टा सीसरी नियग्या 6GB के RAM के साथ 64GB storage और इसका price है 14999 तो यहाँ पर price को देखा जाए तो 2000 रुपीज का price difference है पर दोस्तों अभी हर एक aspect जैसे design, display, camera, battery, performance हर एक aspect को check करके हम देख लेते कि क्या आपको 2000 रुपीज के साथ extra 2GB RAM को sacrifice करके realme X2 लेना चाहिए या फिर आपको जाना चाहिए Redmi Note 8 Pro के साथ तो चलिए पहले start करते design और display से तो यहाँ पर दोनोई phone में हमें सामने या फिर पीछे के side देखने को मिलता है Corning Gorilla Glass की protection मतलब दोनोई phone में आपको पीछे के side देखने को मिल जाएगा glass body और इसके वज़े से दोनोई phone को हाथ में लेने के बाद आपको एक premium feel मिलेगा तो overall द Realme X2 में हमें मिलता है 6.4 inch display जहाँ पर Redmi Note 8 Pro में हमें देखने को मिलता है 6.53 inch की display और दोनोई displays के उपर आपको मिल जाता है water drop style की notch design पर दोस्तों यहाँ पर जो difference आपको देखने को मिलेगा वो है इसकी display quality में क्योंकि यहाँ पर Realme X2 में हमें मिलता है Super AMOLED display जहाँ पर Note 8 Pro मे हमें देखने को मिलता है IPS LCD display दोनाई phone में आपको बढ़िया colors देखने को मिल जाएगा पर Realme X2 में Super AMOLED display होने की वज़े से आपको वीडियो देखने के time या फिर game खेलने के time आपको rich और vibrant colors इस phone में देखने को मिल जाएगा और दोस्तों AMOLED display होने की वज़े से इस phone में हमें देखने को मिलता है अंडर display fingerprint scanner जहाँ पर Note 8 Pro में मिलता है rear mounted fingerprint scanner वैसे अगर fingerprint scanning speed को देखा जाए तो physical fingerprint scanner का speed काफी ज्यादा है अगर हम compare करें Realme X2 की in display fingerprint scanning से और दोस्तों उसके साथ physical fingerprint scanner ज्यादा secure है क्योंके Realme X2 में हमें Samsung की flagship phones के तरह ultrasonic fingerprint scanner देखने को नहीं मिलता है यहाँ पर है optical fingerprint scanner तो security के मामले में भी Redmi Note 8 Pro का rear mounted fingerprint scanner in my opinion बेटर है पर यस आपको एक latest technology मिल रहा है Realme X2 में जो है in display fingerprint scanner जो आपको Note 8 Pro में नहीं मिलता है और अगर cameras को देखा जाए तो दोनों ही phone में जैसे आप देख सेथे हमें मिलता है quad camera setup और उसके साथ दोनों ही phone में हमें same camera sensor की setup देखने को मिलता है क्योंके दोनों में 64 megapixel की primary camera, 8 megapixel की wide angle lens, 2 megapixel का depth sensor और 4th camera है 2 megapixel macro sensor और दोस्तों हमने अल्यरी दोनों ही phones के बीच in-depth camera comparison किया ह और जैसे आप देख सेथे हर एक daylight में ली गए pictures, दोनों phone की pictures में ज्यादा कुछ difference हमें देखने को नहीं मिल रहा है, दोनों phones में हमें मिलता है 64 megapixel की primary camera जिससे आप super sharp images ले सकते, जिससे zoom करने के बाद अगर आप बहुत ही ज्यादा picky है तो फिर sharpness आपको slightly better मिलेगा Note 8 Pro में, पर in my opinion, colors जो है, वो मुझे थोड़ा बहुत स्यादा natural लगा, realme X2 से ली गई photo में, दोनों phone में हमें मिलता है 8 megapixel की ultra wide angle lens, जिसको use करके आप wide angle shots ले सकते हैं, और दोनों phone से ली गई wide angle images, almost similar है, मुझे overall color balance के साथ, dynamic range थोड़ा बहुत बेटर लगा, realme X2 से ली गई photo में, न obviously बहुत ही ज्यादा better है, जैसे आप देख सेते के overall sharpness और उसके साथ colors जो है, वो काफी ज्यादा better हमें देखने को मिलता है, Note 8 Pro की macro sensor से, और दो सामने के साइड, Note 8 Pro में हमें मिलता है 20 megapixel की front facing selfie camera, जहापर realme X2 में 32 megapixel की front camera, front facing camera से ली गई selfie में, जिसको अगर हम देखते हैं, तो यहाँ पर sharpness दो नहीं phone से ली गई pictures में एकदम similar है, पर यह skin tone को देखा जाए, तो वो ज्यादा natural लग रहा है, realme X2 से ली गई photo में, फाइनल अगर हम कुछ low light या फिर night images को देखते हैं, तो यहाँ पर Note 8 Pro से ली गई photo में, overall exposure मुझे better लग रहा है, पर यह सहर एक night images में colors मुझे better लगा है, realme X2 से ली गई photo में, अचके इस वीडियो में, let's give a huge shout out to UC browser, आपको पता ही होगा, यह एक बहुत ही popular web browser है, जिसमें आपको कुछ बढ़िया browsing tools जैसे ad blocker, facebook mode, live cricket score, dedicated night mode जैसा features मिल जाता है, और इसके साथ most importantly, यहाँ पे हमें मिलता है, lightning fast file downloader, इसकी servers में ह downloaded मिल जाएगा अपने phone में, all-in-one feature packed web browser के साथ, एक super fast file downloader के लिए, अभी जाए यह description में, और download कर लीजिए, UC browser, और राइट दोस्ता भी देख लेते हैं, इन दोनों phones का performance, तो यहाँ पर Note 8 Pro में मिलता है, मिरेट एक Helio G90T CPU, जहाँ पर Realme X2 में मिलता है, Snapdragon 730G CPU, दोनों ही phone क आपको day-to-day task में similar performance देखने को मिल जाएगा, और उसके साथ हमने already इन दोनों phones के भी speed test और RAM management test किया है, जहाँ पर हमने देखा है कि Note 8 Pro में, extra 2GB RAM होने के बाद भी RAM management में, दोनों ही phone का performance एकदम similar है, पर दूस्ता अगर आप heavy games खेलते हैं, जैसे PUBG या फिर Call of Duty, तो आप एक difference देख पाएंगे, दोनों phones की performance में, क्योंके Note 8 Pro का Miratec Helio G90 का performance मुझे बेटर लगा है Realme X2 की Snapdragon 730G से, क्योंकि यहाँ पर अगर हम in-game FPS को देखते हैं, तो आपको Note 8 Pro में PUBG खेलने के टाइम ज्यादा FPS देखने को मिल जाएगा, अगर आप gaming performance को compare करते है, Realme X2 की Snapdragon 730G से, और PUBG या फिर Call of Duty जैसे Heavy Games को ज्यादा खेलते है अपने फोन में, तो आपको जरूर जाना चाहिए Redmi Note 8 Pro के साथ, क्योंकि यहाँ पर gaming performance के मामले में, Note 8 Pro का performance बेटर है Realme X2 से, और दोस्तों उसके साथ जब हम games खेलते हैं, तो हम बैटरी के बारे में सोचते हैं, तो यहाँ पर Note 8 Pro में बैटरी भी आपको बैटर मिलता है, क्योंकि Realme X2 में मिलता है 4000 बैटरी जहाँ पर Note 8 Pro में है 4500 बैटरी, पर दोस्तों एक चीज़ जो आपको धियान में रखना है, कि Note 8 Pro के साथ, बॉक्स के अंदर आपको मिलता है 18W की Fast Charger, जहाँ पर Realme X2 के साथ, आपको मिलता है 30W की VOOC 4.0 Flash Charger, दोस्तों यहाँ पर charging के मामले में Realme X2 का performance obviously बहुत ही ज्यादा बेटर है, और हमने अल्री एक dedicated charging test किया है Realme X2 में, इसका लिंक आपको मिल जागा नीचे description में, तो overall सिर्फ 500 mH कम बैटरी आपको मिलता है Realme X2 में, पर उसके साथ आपको मिलता है 130W की VOOC 4.0 Flash charger, जो बहुत ही ज्यादा fast charge कर देगा इस phone को, तो यहाँ पर बैटरी या फिर charging के मामले में, in my opinion, Realme X2 बेटर है, और दोस्तों अगर हम OS या फिर extra features को देखते हैं, तो यहाँ पर दोनाई phones पे out of the box आपको मिल जाएगा Android 9 Pie, और Realme X2 में चल रहा है Color OS 6, जहाँ पर Note 8 Pro में ह MIUI 10 out of the box, दोनाई user interface customizable है, icon packs, themes, gestures, dark mode जैसे features के साथ, और दोस्तों Redmi Note 8 Pro में हमें recently MIUI 11 का update मिला है, पर अभी तक MIUI 11 में भी चल रहा है Android 9 Pie, पर दूसरे side में अगर हम Realme X2 को देखते हैं, तो यहाँ पर according to Realme roadmap, हमें इस phone में Android 10 की update मिल जाएगा March 2020 में, दोनाई phones में हमें मिलता PC port, 3.5 familiarity की headphone jack और इसके साथ NFC support, Realme X2 में हमें मिलता है Dolby Atmos की support, जहाँ पर Note 8 Pro में हमें मिलता है, IR bluster, जिसे यूज़ करके आप घर की TV और AC को अपने phone से ही control कर पाएंगे, तो यह कुछ एक्स्ट्रा फीचर से दोनों फोन की पर दोस्तों दोनाई phone में हमें मिलता है, triple sim slot जो बहुत ही नेसरी है किसी भी mid-range phone में, तो यह एक बहुत ही important feature है, जो आपको ध्यान में रखना है, इन दोनों phones में किसी भी एक phone को लेने के time, तो overall design display camera battery performance हर एक aspect को देखने के बाद, दोनों में से एक को select करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंके mid-range price segment में जो highlighting feature है, Realme X2 की, वे Super AMOLED display in display fingerprint scanner 30W की VOOC charger, पर दोस्तों दूसरे साइड में Redmi Note 8 Pro का Helio G90T का performance बहुत ही बढ़िया है, और उसके साथ वर्थ मेंशनिंग इसका camera performance भी हमें बहुत ही बढ़िया देखने को मिला है, तो अभी सवाल यह आता है कि क्या आपको extra 2000 रुपीज खर्च करके, 2GB Extra RAM को sacrifice क Realme X2 लेना चाहिए, या फिर आपको जाना चाहिए, Redmi Note 8 Pro के साथ, तो in my opinion, yes, अगर आप सोचते हैं कि Super AMOLED display in display fingerprint scanner 30W की VOOC charger वर्थ इट है, 2000 रुपीज एक्स्ट्रा देने के लिए, तो आपको जाना चाहिए Realme X2 के साथ, पर दोस्तों, अगर आप gamer है, तो आपको obviously जाना च Pro के साथ, क्योंकि Extra 2GB RAM जो है, वो आपको gaming के टाइम काफी काम आने वाला है, और उसके साथ, Helio G90T का performance, especially gaming में, आपको बेटर देखने को मिल जाएगा, अगर हम compare करे Realme X2 से, दोस्तों, overall, in my opinion, it's a tie between Redmi Note 8 Pro और Realme X2, पर आप हमें निचे comments में ज़रूर बताएं के आपको क्य चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए, इसके साथ हम इस वीडियो को end करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में